गोरकबूर का एक ऐसा मामला जिसने गोरकबूर को हिला करके रख दिया दरसल दो करोन रुपे के जालसाजी का मामला है मामला गोरकबूर का भी है जो जालसाजी के सिकार हुए वो भी गोरकबूर के हैं और जो आरोपित हैं वो भी गोरकबूर के ही हैं इसके पहले की पूरी सच्ची कहानी आपको बताऊं। आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और अगर आप फेस्बूक पेज पे देख रहे हैं तो हमारे फेस्बूक पेज को फालो जरूर करे आई अब कहानी शुरू करते हैं नमस्कार मैं हूं देवरत पांडे और आप देख रहे हैं निव्जांदवे दरसल 12 जुलाई 2024 को सहजनवा थानाचेतर गोबिंद पूर्निवासी चंद्रिका निसाथ सहजनवा पुलिस को तहरीर देते हैं कि उनके साथ गीड़ा थानाचेतर में जमीन दिखा करके दो करून रुपे की ठगी हो गई है जालसाजों ने उनसे दो करून रुपे ले लिया है जब पुलिस मामले की जांस करती है तो कहानी कुछ और ही निकल करके आती है दरसल गोविंद पुर निवासी चंद्रिका निसाथ ये 20 सालों से कलकत्ता में ठेके का काम करते हैं ठेके पे मौल बनवाते हैं मंकान बनवाते हैं अच्छा ब्योसाद चलता इनका एक अच्छे ब्यापारी है कलकत्ता के अब बाजगाउ थाना छेतर निवासी अमरजीत जो इस मामले के मुख्य आरोबी है और इस मामले का सरगना भी बताया जा रहा है ये रावत पार का निवासी है बाजगाउ थाना छेतर में रावत पार पड़ता है ये चंद्रिका निशाद से पुर्व से ही परचित था और इसे भली भात ही मालूम था कि चंद्रिका निशाद कलकत्ता के एक बेहद बड़े ब्यापारी हैं और उनके पास करोणो रुपए हैं अब क्या था अमरजीत अपने साथियों से मिल करके एक प्लान बनाता है और अपने साथियों को ले करके कलकत्ता चंद्रिका निशाद के पास पहुंचता है तो उन्हें बताता है कि उसके पास धेर सारी नकली नोट की करेंसी है और अगर आप 2 करोन रुपए दें तो आपको मैं 8 करोन रुपए का नकली करेंसी दूँगा और नोट ऐसे हैं जिसे आप चलाएंगे कोई समस्या नहीं होगी अब चंद्रिका निशाद को फसाने के लिए जालसादों ने 5 लाख रुपए उन्हें एडवांस दे दिये नोट तो असली थी लेकिन चंद्रिका निशाद को बताया गया कि ये नोटें नकली हैं और उन नोटों को बकायदा बेटा डीन से धुला गया था साफ किया गया था ताकि नोट एकदम चमकदार हो जाएं और देखने में ऐसा लगे कि अभी इनकी छपाई होकर के आई है 5 लाख रुपए चंद्रिका निशाद को जालसाद दे देते हैं एडवांस के रुपए कि आप पहले ये 5 लाख चला लीजिए अगर आपको कोई परिसानी नहीं होती है तो आप 2 करोण दीजिएगा हम आपको 8 करोण रुपए की नकली नोट देंगे अब चंद्रिका निशाद नोटों को जाते हैं मार्केट में चलाते हैं 5 लाख रुपए चलाने में उन्हें किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं होती है जिससे उनको पूरा विश्वास हो जाता है कि नकली नोट एकदम हो भो अस्री जैसे है कोई पकड़ नहीं पा रहा है तो 2 करोण देने में कोई नुकसान नहीं है वरहाल चंद्रिका निशाद ने ततकाल जालसाजों को 50 लाख रुपए दे दिये कि आप 50 लाख रुपए ले लिजे 1.5 करोण रुपए मैं आपको बाद में दे दूँगा जालसाजों को 50 लाख रुपए मिल गए जालसाज तुरंता एक इसकारपियो गाड़ी खरीते हैं और बाकी बच्चेवे पैसे आपस में बाट लेते हैं अब आगे की प्लानिंग सुन करके आप और भी दंग रह जाएंगे अब जालसाजों ने आपने दोस्तों के साथ मिल करके प्लान बनाया कि अब 1.5 करोण रुपए कैसे निकालने है जब चंद्रिका निसाद ने अमरजीत के पास फोन किया कि मेरे 50 लाख रुपए के नकली नोट तो कम से कम आप दे ही दीजिए जो मेरे 50 लाख आपको दिये हैं उतने के नकली नोट आप दे दीजिए लेकिन आरोपी अमरजीत उनसे कहता है कि बागी के 1.5 करोण रुपए अगर आप दे दीजिए तो हम आपको 8 करोण रुपए दे देंगे चंद्रिका निसाद बागी के 1.5 करोण रुपए देने के लिए तयार हो जाते हैं जालसाज उन्हें गोरगपूर बुलाते हैं चंद्रिका निसाद गोरगपूर 1.5 करोण रुपए लेकर के आज आते हैं इधर अमरजीत वो उसके अन्य साथी मिलकर के की योजना बनाते हैं कि जैसे ही हम 1.5 करोण रुपए चंद्रिका निसाद से लेंगे ये उस ब्यापारी से लेंगे तुरंट नकली पुलिस बनवाते हैं वो लोग कुछ पियाडी के जवानों को किराय पे लेते हैं कुछ सुत्रों के हवाले से कबर है कि पियाडी के कुछ जवानों को किराय पे लेते हैं और प्लान बनाते हैं जैसे हो पैसा हमको देगा आप लोग तुरंट वहां आ जाईएगा और हम पुलिस पुलिस कहा करके भाग चल से बैग में रूपईयों के जगब पारले बिस्कित भर करके लेके आये था ताकि जब बैग ब्यापारी उठाए तो उसको लेगे इस पे रूपए भरे हुए है उसने उस बैग में पारले जी बिस्कित भर दिया था अब इदर बैग का आदान परदान हो रहता तब तक वहाँ पुलीस आ गई नकली पुलीस जो प्लैनिंग में सामिल था पुलीस जैसे ही वहाँ पहुंचती है पुलीस पुलीस कहा के ये लोग बैग छोड़ करके फरार हो जाते हैं ब्यापारी वहाँ से भाग जाता है और पैसा ये लोग ले लेते हैं उदर ब्यापारी को पता था कि पैसे पुलीस ने जब्त कर लिया है लेकिन डरते डरते वो सूचना तो नहीं देना चाहता था डरते डरते किसी तरह हिम्मत जुटा करके 12 जुलाई को वो सजनवा थाने पहुंचता है और एक तहरीर देता है जिसमें वो लिखता है कि गीडा थाना चित्र में मुझे जमीन दिखा करके मेरे 2 करून रुपए हड़प लिये हैं अब पुलिस जब इस पे कारवाई करती है तो मामला सारा खुल करके सामने आ जाता है पुलिस ने साथ लोगों को गिरफतार कर लिया है बाकी आठ आरोपियों की अभी तलास जारी है पुलिस के इस त्वरित एक्षन से एक बड़ा जालसाजी का मामला खुल गया हाँ एक बात और भी पता दें इस मामले को लेकर के बेली पार थाना चेतर में इससे भीटी हो गया बरही पार हो गया कत्रारी के कुछ हिस्से हो गए जहाँ यह सोर था कि 6 किलो सोना मुंबई से चोरी होकर के आया है और उसी के अंतरगत पुलिस लोगों को गिरफतार कर ले यह एक बहुत तेजी से फैला हुआ था मैंने भी इस पे काफी तहकिकात किया जिस पे पता चला यह मामला पुरी तरह से फरजी था यह लूट यह धोका धड़ी के मामले को ही सोने का रूप दिया जा रहा था चुकि यह हमरजीत चोहान का रिलेटीब भीटी में भी रहता है जहां से भी सुनने में आए कि वहाँ भी एक पुलिस महिला पुलिस वहाँ आई थी तो इसलिए यह फरजी वहाँ क्रियेट हो गया था तो पुलिस के तुरिट एक्सन से एक बड़ा मामला खुला ख़़र आपको अच्छी लगी हो तो एक बारा और रिक्वेस्ट है हमारे चनल को सब्सक्राइब जरूर करें और ऐसी और भी खबरे देखने के लिए देखते रही है निव्स आन्दोवे